हेलो नमस्कार बच्चों, आप सबका हार्दिक स्वागत करते हैं आपका प्यारा channel AtoZ study point पर। आज हम देख रहे हैं जवाहर navodaya vidyalaya पेज इक्यासी उपहार गाइड का क्वेश्चन आंसर सॉल्यूशन कर रहे हैं और एक्सरसाइज आपका चौदह है और ये क्वेश्चन नंबर बारह को देख रहे हैं। क्वेश्चन है, चार प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से कोई धन पाँच वर्षों में सात सौ बीस रुपया हो जाता है तो मूलधन ज्ञात करें। आपके पास चार ऑप्शन है, चार सौ रुपया, पाँच सौ रुपया, छः सौ रुपया या सात सौ रुपया। तो इसको बनाएंगे कैसे बच्चों, आइए सॉल्यूशन के साथ देखते चलते हैं। तो यहाँ देखें, पहले बनाना है आपको, इसमें से तो मूलधन कहीं दिया नहीं, कोई धन कहता है, तो यहाँ पर हम क्या बनाएंगे, मानेंगे। यहाँ पर क्या करेंगे, माना मूलधन, मूलधन तो दिया नहीं है, यहाँ बनाएंगे मूलधन एक सौ रुपया आपका हो गया। अब इसमें से देखिए यहाँ रेट भी दिया है और यहाँ समय भी दिया है, पाँच वर्ष दिया है। आपका क्या है, ये मूलधन हम मान लिए, और यहाँ क्या है, दर, दर कितना है, चार प्रतिशत वार्षिक है, और समय क्या कह रहा है, समय आपका पाँच वर्ष बताया गया है, समय पाँच वर्ष बताया गया है। तो इसको हम क्या निकालेंगे, मूलधन निकालेंगे। मूलधन तो मालूम नहीं है, लेकिन बच्चों ध्यान रहे, जब तक हम ब्याज नहीं निकाल पाएंगे, मिश्रधन नहीं निकालेंगे, तो मूलधन हमको मालूम नहीं होगा। तो इसको चलिए निकालते हैं। यहाँ पर लिखेंगे ब्याज बराबर, ब्याज बराबर सूत्र क्या आता है बच्चों, मूलधन गुना समय गुना दर बटे एक सौ। इस चीज़ को आप जान रहे हैं। तो यहाँ पर क्या करेंगे, मूलधन आपका कितना, एक सौ रुपया है, तो यहाँ पर लिख लीजिए एक सौ रुपया हो गया। समय कितना है, समय आपका पाँच वर्ष है, तो यहाँ पाँच लिख लीजिए। दर कितना है, चार प्रतिशत है, तो यहाँ दर आपका चार प्रतिशत लिख लेंगे। अब एक सौ नीचे में है तो एक सौ दे दीजिए। अब इसको क्या करेंगे, एक सौ एक सौ कट गया और पाँच सौ कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा, यानी ब्याज आपका कितना है, बीस रुपया आपका हो गया। अब यहाँ क्या करेंगे, मिश्र धन को निकाल लीजिए। यहाँ पर लिखेंगे मिश्र धन। मिश्र धन बच्चों सूत्र निकालने के लिए क्या होता है, मिश्र धन बराबर क्या होता है, मूलधन जोड़ ब्याज होता है। इस चीज़ को आप जान रहे हैं। तो यहाँ देखें मूलधन आपका कितना है, मूलधन एक सौ रुपया माने हैं, तो यहाँ पर क्या करेंगे, एक सौ रुपया लिख लीजिए। और ब्याज आपका कितना हुआ बच्चों, बीस रुपया, यहाँ पर बीस रुपया लिख लीजिए। एक सौ और बीस को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ बीस रुपया हो गया। ये क्या हो गया, आपका मिश्रधन हो गया। यहाँ पर लिखिए, चूंकि मिश्रधन, चूंकि मिश्रधन आपका कितना हो गया, एक सौ बीस रुपया है, मिश्रधन एक सौ बीस रुपया है, तो मूलधन कितना हो जाएगा, तो मूलधन आपका कितना हो जाएगा, आप जान रहे हैं मूलधन आप कितना माने, एक सौ रुपया, तो यहाँ पर एक सौ रुपया को लिखेंगे। अब हम क्या करेंगे, मिश्रधन एक सौ बीस रुपया है तो मूलधन एक सौ रुपया हो गया। अब बच्चों यहाँ पर देखें हम इसको बनाएंगे कैसे आगे में, फिर लिखेंगे मिश्रधन यदि आपका एक रुपया हो एक रुपया है, तो मूलधन कितना होगा आप जान रहे हैं, तो एक सौ बटे एक सौ बीस को लिखेंगे, इतना रुपया आपका हो जाएगा। अब यहाँ क्या करेंगे, इसलिए कितना रुपया का, एक सौ सात सौ बीस रुपया यहाँ कहा गया है, सात सौ बीस रुपया का। तो यहाँ लिखेंगे यदि मिश्रधन आपका, सॉरी यहाँ लिखेंगे ये आपका मिश्रधन हो गया, मिश्रधन सात सौ बीस रुपया है, तो मूलधन कितना होगा ये तो हमको मालूम नहीं है। तो मूलधन निकालने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर लिखेंगे एक सौ बटे, ध्यान दीजिए एक सौ बटे एक सौ बीस और गुना क्या लिखेंगे, सात सौ बीस आपका है, यहाँ सात सौ बीस को लिख देंगे। अब बच्चों यहाँ पर इसको कटा दीजिए, एक जीरो एक जीरो खत्म हो गया, बरछा कितना हो गया, बहत्तर हो गया, साठ और दस को गुना करेंगे कितना हो जाएगा, छः सौ रुपया हो गया। बच्चों यही आपका आंसर है। ऑप्शन नंबर कहाँ सही है, ये देखिए ऑप्शन नंबर तीन बच्चों आपके लिए सही है। बच्चों अब आते हैं हम क्वेश्चन नंबर तेरह पर। तो ध्यान रहे बच्चों, अच्छी तरह से आप अपना नोट को निकालें और आप अपना अध्ययन जरूर करें। अब नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं तेरह नंबर क्वेश्चन में, कितना मूलधन तीन वर्ष में दस प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से तेरह सौ रुपया हो जाएगा। ये आपके पास ऑप्शन है और इसी ऑप्शन से आपको चुनना है। तो बच्चों इसको बनाएंगे कैसे, कितना मूलधन, यहाँ मूलधन का रहा है, मूलधन तो मेरे पास है ही नहीं। जब मूलधन नहीं है तो हम क्या करेंगे, मान के बनाएंगे। चलिए इसको बांधते हैं, क्या करेंगे, माना मूलधन, मूलधन हम क्या मानेंगे, तो एक सौ रुपया मान लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसमें से देखिए क्या कह रहा है, कितना मूलधन तीन वर्षों में, वर्ष तीन वर्ष में है, तो समय क्या है, आप यहाँ लिख लीजिए, समय तीन वर्ष दिया हुआ है। अब इसके बाद देखेंगे दर कितना है, तो दर भी आपके पास दिया है, कितना है, दस प्रतिशत है, ये देखिए दस प्रतिशत है। और उसके बाद क्या कह रहा है यहाँ पर, अब हमको क्या निकालना है, धन कह रहा है। तो यहाँ पर जब देख रहे हैं मूलधन भी आपका है, समय भी है, दर भी हो, तो अब आप क्या करेंगे, ब्याज निकाल लेंगे। तो चलिए इसको लिख लेते हैं ब्याज। तो ब्याज बराबर बच्चों क्या होता है, ब्याज बराबर मूलधन गुना समय गुना दर और बटे में क्या लिखते हैं, एक सौ लिखते हैं। ये तो आपको मालूम है। तो मूलधन आपका कितना, एक सौ है, मूलधन एक सौ, समय आपका है तीन वर्ष, दर कितना है दस प्रतिशत है, तो दस प्रतिशत लिखिए और बट्टे में दीजिए एक सौ, एक सौ एक सौ आपका कट गया, तो दस तिया कितना हो गया, तीस रुपया हो गया। तीस रुपया आपका क्या हो गया, ब्याज हो गया। अब इसको बनाएंगे कैसे, तो मिश्रधन आपको निकालना है। तो यहाँ पर लिख लीजिए मिश्रधन, मिश्रधन बराबर क्या होता है बच्चों, आप जान रहे हैं, तो मूलधन जोड़ ब्याज होता है। तो यहाँ पर आपका कितना है, मूलधन कितना हो गया, एक सौ रुपया माने हैं, तो एक सौ रुपया, ब्याज आपका कितना है, तीस रुपया हो गया, तो कितना हो गया, एक सौ तीस रुपया आपका मिश्रधन हो गया। एक सौ तीस रुपया यदि मिश्रधन हो गया तो हम यहाँ आगे की प्रक्रिया को हम आगे बढ़ेंगे। यहाँ लिखिए चूँकि मिश्रधन, चूँकि मिश्रधन कितना है मेरा 130 रुपया है, तो मूलधन कितना हो जाएगा मालूम है? तो मूलधन आपका 100 रुपया है। चूँकि मिश्रधन 130 रुपया है तो मूलधन कितना है, 100 रुपया है। इस चीज़ को आप जान रहे हैं, इसलिए यहाँ पर लिखिए, इसलिए मिश्रधन 1 रुपया हो तो मूलधन कितना होगा, तो मूलधन कितना होगा जान रहे हैं, तो 100 बटे 130 रुपया होगा। अब बच्चों यहाँ पर ध्यान दीजिए, आपका यहाँ क्या है, 1 रुपया का निकल गया, इतना हो गया। अब यहाँ पर कहता है कि मिश्रधन, आपका मिश्रधन है, मिश्रधन कितना दिया है, 1300 रुपया है यहाँ पर। तो यहाँ पर लिख लीजिए ना मिश्रधन 1300, मिश्रधन कितना है 1300 रुपया है, तो मूलधन आपका कितना होगा, तो यहाँ पर लिखिए 100 बटे 130 और गुना आपका मिश्रधन 1300 है, तो यहाँ पर लिख लीजिए। अब इसको कटा दीजिए, देखिए कहाँ कहाँ करता है, 13 धन तीसा से आपका हो गया। अब इसको गुना करेंगे, 100 और 10 को गुना करेंगे कितना हो जाएगा आपका, 1000 हो जाएगा। तो बच्चों यही आपका आंसर है। ऑप्शन नंबर देखिए कहाँ है, ऑप्शन नंबर 3 बच्चों आपके लिए सही रहेगा। इस तरह से बच्चों बनाने का प्रयास करेंगे। 14 नंबर क्वेश्चन को देख रहे हैं, 10% वार्षिक ब्याज की दर से कोई धन 5 वर्षों में 900 रुपया हो जाता है तो मूलधन क्या है। ये आपके पास 4 ऑप्शन रहेगा इसी तरह से, तो आपको हल करना है। तो इसमें से देखिए मूलधन हमको मालूम नहीं है, तो यहाँ पर क्या करेंगे, मूलधन को निकालना है। तो यहाँ पर लिख लीजिए माना मूलधन, माना मूलधन हम कितना मानेंगे, 100 रुपया आपका हो गया। तो समय आपके पास क्या है, समय आपके पास 5 वर्ष दिया है, तो यहाँ पर लिखेंगे समय आपका 5 वर्ष है। दर कितना दिया है, दर आपका 10% दिया है। जब मेरे पास मूलधन भी है, समय भी है, दर भी है, तो हम क्या निकाल सकते हैं, हम ब्याज को निकाल सकते हैं। यहाँ पर लिख लीजिए ब्याज बराबर मूलधन गुना समय गुना दर बटे 100 हो जाएगा। अब यहाँ पर क्या करें, मूलधन आपका कितना है, 100 है, 100, समय कितना है 5 है और दर कितना है 10 है। अब यहाँ पर 100 लिख के इसको काट देंगे तो 10 पच्चीस कितना हो जाएगा, 50 रुपया आपका हो जाएगा। यदि इतना आपका हो गया तो यहाँ क्या निकालेंगे, मिश्रधन निकालेंगे। यहाँ पर लिख लीजिए मिश्रधन, मिश्रधन बराबर क्या आता है, मूलधन जोड़ ब्याज होता है। इस सूत्र को आप जान रहे हैं। तो मूलधन कितना माने, 100 रुपया, तो यहाँ पर 100 रुपया लिखिए। ब्याज कितना हो गया, 50 रुपया, तो टोटल को जोड़ेंगे कितना होगा, 150 रुपया आपका हो जाएगा। यदि आपके पास मिश्रधन निकल गया तो यहाँ पर आप क्या निकालेंगे, आगे की प्रोसेस को हम कर सकते हैं। यहाँ लिखिए चूँकि मिश्रधन, यहाँ पर लिखेंगे चूँकि मिश्रधन, चूँकि मिश्रधन कितना है, 150 रुपया, यहाँ लिखिए 150 रुपया है, तो मूलधन आपका कितना होगा, तो मूलधन आपका कितना है, 100 रुपया आपका हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। इसलिए यहाँ पर देखेंगे मिश्रधन यदि मेरे पास 1 रुपया हो, 1 रुपया है तो मूलधन कितना हो जाएगा, 100 बटे 150 रुपया हो जाएगा। अब यहाँ पर बात करें चूँकि मिश्रधन मेरे पास कितना नौ सौ रुपया है, यदि मिश्रधन मेरे पास नौ सौ रुपया है तो मूलधन कितना होगा, तो एक सौ बटे एक सौ पचास और गुना कर देंगे नौ सौ, ये ख़त्म ये ख़त्म, पंद्रह छक्के कितना हो गया नब्बे हो गया। अब एक सौ छक्के छः सौ हो जाएगा। तो बच्चों यही आपका आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कहाँ है, ऑप्शन नंबर फोर्थ आपके लिए सही रहेगा। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह पर। पंद्रह नंबर क्वेश्चन को देख रहे हैं बच्चों, कितने समय में नौ सौ रुपया का ब्याज पाँच प्रतिशत की दर से एक सौ अस्सी रुपया हो जाएगा। ये आपके पास चार ऑप्शन है। तो चलिए इसको बनाते हैं, क्या क्या कैसे इसको बनाएंगे। तो यहाँ देखिए, यहाँ नौ सौ रुपया का ब्याज यहाँ दिया हुआ है, तो यहाँ पर आपको लिखना है सूत्र। यहाँ क्या कर रहा है, कितने समय में, समय कह रहा है, तो समय निकालने के लिए सूत्र क्या होता है ध्यान दीजिए। समय बराबर क्या होता है, एक सौ गुना ब्याज बटे मूलधन गुना दर। इस चीज़ को आप जान रहे हैं। तो यदि आपके पास समय ऐसा दिया हुआ है और सूत्र ऐसा है, तो क्या ये सब चीज़ इसमें से मिलेगा, ये आपको देखना है। यहाँ एक सौ रुपया है तो यहाँ एक सौ लिख लीजिए, तो यहाँ पर लिखेंगे ये आपका ब्याज हो जाएगा। अब इसको देखें, यानी एक सौ आपका क्या हो गया, ये तो आपका यहाँ लिखना सूत्र में, ब्याज कितना हो गया एक सौ अस्सी, मूलधन कितना हो गया नौ सौ रुपया और दर कितना है पाँच परसेंट, ये लिखे। अब इसको कटा दीजिए, एक जीरो एक जीरो खत्म, ये जीरो ये जीरो खत्म, ये कितना हो गया नौ दूनी अठारह हो गया, पाँच दूनी दस हो गया, दो और दो को गुना करेंगे कितना होगा चार वर्ष। प्यारे बच्चों चार वर्ष आंसर कहाँ है, ये देखिए ऑप्शन नंबर तीन आपके लिए सही रहेगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह पर। सोलह नंबर क्वेश्चन को देख रहे हैं, कितने समय में पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से सात सौ रुपया का ब्याज एक सौ पचहत्तर रुपया हो जाएगा, तीन वर्ष, चार वर्ष, पाँच वर्ष या छः वर्ष में। तो चलिए इसका सॉल्यूशन को बनाते हैं। तो यहाँ पर कह रहा है समय निकालने के लिए, यहाँ तो समय को हम निकालना है, तो समय कैसे निकालते हैं जान रहे हैं आप, तो सूत्र को लिखिए, लिखेंगे समय बराबर क्या होता है, जान रहे हैं सूत्र को, एक सौ गुना ब्याज, एक सौ गुना ब्याज बटे मूलधन गुना दर। बच्चों इसको सजा के अब लिख दीजिए इसी सूत्र पर से, एक सौ हो गया और ब्याज आपका कितना है, ब्याज एक सौ पचहत्तर रुपया, यहाँ देखिए ब्याज एक सौ पचहत्तर रुपया लिखा है, यहाँ पर ब्याज लिखेंगे एक सौ पचहत्तर रुपया हो गया। मूलधन कितना दिया है, मूलधन आपका सात सौ रुपया दिया है, तो यहाँ पर आप लिख लीजिए सात सौ रुपया हो गया। और दर कितना दिया है, पाँच प्रतिशत है, तो यहाँ पर इसको पाँच प्रतिशत को लिख लीजिए। ये दो जीरो दो जीरो खत्म हो गया आपका, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसको देखिए एक सौ पचहत्तर और पैंतीस है और एक सौ पचहत्तर और पाँच है, इसको कटा देंगे कितना से, पैंतीस से कटा देंगे।
अब ये सात बचे पैंतीस ये कट गया, अब यहाँ कितना हो गया, पाँच बच गया, यानी समय कितना हो गया, समय आपका पाँच वर्ष हो गया। यही तो आपका आंसर हो गया। देखिए कोई दिक्कत है क्या, पाँच वर्ष ऑप्शन कहाँ है, ऑप्शन नंबर तीन आपके लिए सही रहेगा। प्यारे बच्चों, ये सभी क्वेश्चन को अभी आप अच्छी तरह से देख लिए, ये सोलह नंबर तक बता दिए और सत्रह नंबर का वीडियो देखने के लिए प्लेलिस्ट बनी है, वहाँ से वीडियो को जाकर देखें और लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए, ये सारे वीडियो का सॉल्यूशन आपकी प्लेलिस्ट में बनी हुई है और अच्छी तरह से देखें और लाभ उठाएं। बच्चों वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक जरूर करें, अगर किसी क्वेश्चन में कोई डाउट हो तो जरूर से जरूर कमेंट करें। Thank you for watching my video.